java प्रोग्रामिंग के वीडियो लेक्चर की इस सीरीज़ पर आज हमारा लेक्चर नंबर 53 है और हम यहाँ पर इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ऑपरेटर के बारे में क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं। हाँ तो हम चलते हैं अपने एग्जाम्पल के पास, जिस एग्जाम्पल को हमने क्या कहा था कि आपको सॉल्व करने के लिए कहा था। तो आपने किया होगा इसे सॉल्व, तो हो सकता है आपको समझ में आ गया हो, और यदि नहीं बना है तो हम यहाँ पर सॉल्व करने की कोशिश करते हैं कि इसका आउटपुट क्या आना चाहिए। आ, तो ठीक है, यहाँ पर x की वैल्यू कितनी चल रही है 8, और ऑपरेशन यहाँ पर कुछ ये क्या किया गया है, परफॉर्म किया गया है। ठीक है, तो चलो हमने यहाँ पर लिखा कि हमारा जो वेरिएबल है x इक्वल टू एट चल रहा है और y equal to x minus minus plus minus minus x plus x minus minus plus minus minus x। Check करते हैं कि हमारी कंडीशन यही है कि और कुछ है। हाँ जी यही है, है ना। अच्छा, अब x की वैल्यू कितनी चल रही है आपकी, 8 चल रही है। तो देखो सबसे पहली बात तो यहाँ पर समझ वाली ये है कि x की वैल्यू 8 है और यहाँ पर 4 टाइम्स क्या हुआ है, डिक्रीमेंट हुआ है। तो 4 टाइम्स डिक्रीमेंट होने के कारण x की वैल्यू 8 में से 4 माइनस होने पर कितना बचेगा, ओनली 4, इसलिए 4 आकर यहाँ पर डिस्प्ले होने वाली है। अब हमें क्या निकालना है, y की वैल्यू, और यहाँ पर 4x की वैल्यू, तो 4 टाइम्स फिर डिक्रीमेंट हो रहा है, तो इस जगह पर कितने आने वाली है, 4 में से 4 माइनस करने पर 0 आकर डिस्प्ले होना चाहिए। अच्छा, अब हमें क्या करना है कि ये y की वैल्यू और यहाँ पर y की वैल्यू कैसे आकर डिस्प्ले होगी, इस चीज़ को क्या करना है हमें यहाँ पर समझना है। ठीक है, तो इससे के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अपनी कंडीशन को सॉल्व करना पड़ेगा। ठीक है, हम सॉल्व करते हैं। यहाँ पर x की वैल्यू कितनी चल रही है, 8, और pre increment, sorry pre post decrement होने के कारण यहाँ पर 8 का 8 असाइन हो जाएगा, लेकिन असाइन होने के बाद x की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ पर 7, और प्री डिक्रीमेंट है तो 7 से कितना हो जाएगा यहाँ पर 6, ठीक है, प्लस पोस्ट डिक्रीमेंट है तो यहाँ पर 6 का 6 ही होगा, लेकिन हो कितना जाएगा 5, और प्री डिक्रीमेंट होने के कारण 5 से कितना हो जाएगा 4, और इन सभी का एडिशन किसके पास स्टोर होगा जाकर y के पास। और हम यदि चारों को ऐड करते हैं, एट और फोर ट्वेल्व और सिक्स और सिक्स, मतलब y इक्वल टू कितना आ गया यहाँ पर 24, और यदि आप बात करते हो x की वैल्यू, तो x की वैल्यू कितनी आ रही है यहाँ पर 4। तो देखो जो आपने यहाँ पर x की वैल्यू को 4 लिखा था वो ठीक है, और y की वैल्यू यहाँ पर 24 आकर क्या होना चाहिए, डिस्प्ले होना चाहिए। ठीक है, तो अब नेक्स्ट वाली कंडीशन है जो आपकी, यदि इससे आपको सॉल्व करना है तो क्या करना पड़ेगा, y equal to minus minus x, x की वैल्यू कितनी चल रही है 4, और प्री डिक्रीमेंट है तो 4 से कितना हो जाएगा 3, फिर यहाँ पर क्या है, माइनस थ्री का थ्री ही यहाँ पर असाइन होगा, लेकिन हो कितना जाएगा, टू। फिर क्या है उसके बाद यहाँ पर प्लस टू से एक डिक्रीमेंट होने पर कितना हो जाएगा, वन। फिर यहाँ पर क्या है, प्लस, और पोस्ट है तो वन का वन ही असाइन होगा, लेकिन हो कितना जाएगा डिक्रीमेंट होने के बाद ज़ीरो। और इन सभी का एडिशन किसके पास जाकर स्टोर होगा, y के पास। तो देखो ये थ्री से थ्री यहाँ पर माइनस होगा, इसीलिए कट जाएगा, और वन प्लस वन कितना होगा, टू। तो हमारे प्रोग्राम का आउटपुट फोर, ट्वेंटी फोर और ज़ीरो और टू आकर क्या होना चाहिए, डिस्प्ले होना चाहिए। तो एग्जाम्पल नंबर 112 को हमने क्या करा, कंपाइल करा और इससे ही क्या करा हमने यहाँ पर रन करा। तो इस प्रोग्राम का आउटपुट 4, 24, 0 और 2 कुछ इस तरह से आकर क्या हो गया है, डिस्प्ले हो गया है। हाँ जी, अभी आपको ये वर्किंग प्रोसेस क्लियर होना चाहिए। हमने काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स देखे हैं। अब हम नेक्स्ट एग्जाम्पल के पास चलते हैं। 113 नंबर का हमारा एग्जाम्पल है 113, और इस एग्जाम्पल पर हम क्या करने वाले हैं कि सबसे पहले तो हम हटा देते हैं जो चीज़ें काम की नहीं है, तो ठीक है। अब इसके बाद हमें क्या करना है कि यदि सपोज़ यहाँ पर x की वैल्यू चल रही होती फोर और यहाँ पर आपने कर दिया प्लस प्लस और यहाँ पर भी कर दिया प्लस प्लस, यहाँ पर करा आपने प्लस प्लस और यहाँ पर भी कर दिया आपने सपोज प्लस प्लस, ठीक है। तो इस कंडीशन पर इस प्रोग्राम में x और y की वैल्यू क्या आकर डिस्प्ले होना चाहिए, इसे क्या करना है आपको सॉल्व करने की कोशिश करना है। बाकी हम इस एग्जाम्पल को नेक्स्ट लेक्चर में देखने वाले हैं। तब तक के लिए ओके बाय।